सवाल निम्नलिखित में से कौन गुलामगिरी का लेखक था? A B R Ambedkar, ब Jyotiba Phule, C Mahatma Gandhi, D Periyar. सही उत्तर है ब ज्योतिबा फुले। सवाल सत्यशोधक आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? A Chhatrapati Shahuji Maharaj, B B R Ambedkar, C Jyotiba Phule, D T N Nair. सही उत्तर है सी ज्योतिबा फुले। सवाल निम्नलिखित में से किस संगठन की स्थापना महात्मा ज्योतिबा फुले ने की थी? A Gopal Mandal, B Sir Narayan Sabha, C Satyashodhak Samaj, D Mahajan Sabha. सही उत्तर है सी सत्यशोधक समाज। सवाल पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य उद्देश्य था? A Prarthana Samaj, B Satyashodhak Samaj, C Arya Samaj, D Ramakrishna Mission. सही उत्तर है बी सत्यशोधक समाज। सवाल सत्यशोधक समाज का आयोजन। ए बिहार में आदिवासियों के उत्थान के लिए एक आंदोलन, बी गुजरात में एक मंदिर प्रवेश आंदोलन, सी महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन, डी पंजाब में एक किसान आंदोलन। सही उत्तर है सी महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन। सवाल बंगाली नेता जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवाद का समर्थन किया था। A Radhakant Deb, B Nemisadhan Bose, C Hemchandra Biswas, D Hemchandra Dey. सही उत्तर है ए राधाकांत देब। सवाल राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? A Haridas Swami, B Shivdayal Sahab, C Shiv Narayan Agnihotri, D Swami Shraddhanand.
सही उत्तर है बी शिवदयाल साहब। सवाल महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी भी कहा जाता है? A M G Ranade, B Gopal Krishna Gokhale, C Pandit Ramabai, D Gopal Hari Deshmukh. सही उत्तर है डी गोपाल हरि देशमुख। सवाल महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह के अभियान का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? A Vishnu Parshuram Pandit, B B M Malabari, C Gopal Hari Deshmukh, D Dadabhai Naoroji. सही उत्तर है ए विष्णु परशुराम पंडित। सवाल 19वीं सदी के महानतम पारसी समाज सुधारक थे। A Sir Jamshedji, B Sir Rustom Behramji, C Navalji Tata, D Behramji M Malabari. सही उत्तर है डी बेहरामजी एम मलाबारी।